शहर की ताजा तरीन वो खास ख़वरों के लिए अमराथी मंदल न्यूस चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें तो असा बेल आइकॉन को जरूर दवाएं नमस्कार देनी कमराथी मंदल के मंदल दूस ब्लेटी में आप सभी का स्वागत है आईए पेश करने आज़की हुच खास कमें राज्य की सिज़ाई मंत्री तरस राष्ट वाधी कॉंग्रेश के प्रदेश दख्ष जैन पाठील ने यहां पुलाई कि पत्रकार परिश़ट में काहां कि इस समय राष्टवाधी कॉंग्रेस के समावेश रहने वाली राज्य की महाविकास आगाडी द्वारा बेहर्शादा तरीके से काम किया जा रहा है जिसका फाइदा आगामी समय में निश्चित तोर पर आगाडी में शामिल घटक दलों को मिल सकता है इस बात के मद्दनेजद राष्टवादी कॉंग्रेस पार्टी की और से पूरी कोशिश है कि नगर पंचायत के चुनाओ राष्टवादी कॉंग्रेस तथा शिवसेनाद वारा महाविकास आगाडी की रूप में ही साथ मिलकर लड़ा जाए लेकिन यदि किसी करणवश इन तीनों दलों के वीच इसे लेकर आपसी सहमत्य नहीं बनती है तो राष्टवादी कॉंग्र चुनामें ता कि राष्ट मतल युछलें कांडल के आगामी तत्र में शक्ती कानून को पारित करते वे हमल में लाया जाएगा ताकि राज्य में महिलाओं वयूतियों की सुरक्षा को सुनिशित किया जा सके साथ ही उनके खिलाब घटित होने वाले अपरादों की दर को नियंतित किया जा सके आनि एकादिया शी दूदवी घटना धानी बनात कारी जी हो गरता है तो अरूपी आज अरूपी लाज़ा कशी कड़ोर शीशा करता ही अजे सथ्या जी आजिवन कारावास है तो चलापाशी मोण तो सुता कशा पतित करता ही उत्यार बल्लबद अन्यारू करें नियुक्त करता है। बताते हैं कि इस्तानी शेगवना का परिशरिस्थीद अभियत्ता भवन में दूरा राश्टवादी कॉंग्रेस पर्टी जोरा अमरौती वह बढ़ने राश्टवादी गॉंगरेस परिवास संवात भैठक का आयजिन किया गया था जिसमें राज्ये के ग्रोह मंत्री अनिल देश्मुक्त तापाटी प्रदेशा देक्ष वा सिजाई मंत्री जैंत पाटिल ने राकापा के शहर पदादीकार की वो कारेकरताओं के साथ सव्वात साधा और उन्हें आगामी मन पर चुनाओं के लिए अभी से तैयारी में जुट जाने का आवन किया राजय शाष्ना ची एक वूझना बानकाम कामगराथला जाट खानी ाप्यास करू लगादा और खा शहर पल्लाकर फे याढ नगर्पाली का लग़ए अश्यारत हिकाने दर अपल्लाक्य। जिसके बाद वराडे मंगलकारले में राष्ट्रवादी कॉंग्रेस पार्टी के ग्रामिन पदा दिये गारी हो कि बैठक भी आयोजित की थी जिसके बाद वराडे मंगलकारले में ही दोनों नेताओं ने अलग अलग पत्रकार परिश्ट को संबोरित की अमराउती जिले के दोरे पर आये राज्टी के सिचाई मंत्री जैन पाठिल ने यहां के सिचाई भवन में बुलाईगी समिक्षा बैठक में कहा कि जिले के प्रलंबित सिचाई प्रकल्पों को गति दी जाएगी जिसके लिए राज्य सरकार द्वारा तमाम आवश्यक प्रय किया जाएगा इसी तरह अमरौती जीले की दोरे पर राज्य के ग्रोह मंत्री अनिल देश्मूख ने यहां के शेहर वो ग्रामेंट पुलिस के आला अधिकारियों के साथ एक समिक्षा बैटक में हिस्सा लेते वे कहा कि इन दिनों डिजिटल माध्यमों के आधार पर अनेक अ हो रहे हैं उसका पता लगाने के लिए पुलिस विभाग को भी उसी पद्दती से एक सक्षम व्यवस्ता उपलब्द करानी होगी और अपराद सिद्धा का प्रमान बढ़ाने के लिए जां चेंद्रना को और भी अधिक मजबूत करना होगा रिपब्लिकन पार्टी ओफ इंडिया की राश्टी महासरचीव डॉक्टर राजन गवई का जन्मदीवस प्रतिवर्ष 5 फरवरी को पार्टी कारेगारताओं द्वरा बड़े हर्श वल्लास के साथ मनाया जाता है और कई तरह की आयोजन किये जाते हैं लेकिन विगत 26 जन पार्टी जिले में एक ही दिन के दोरान 189 कुरोना संक्रमित मरीश पाए गये वहीं गुरुवार चार फरवरी को अम्राटी जिले में 158 नए संक्रमित मरीश पाए गये हैं इसके साथ ही समुचे जिले में संक्रमा बीमारी को लेकर एक बार फिर जबर्जस हड़कम संक्रमित मरीश पाए गये थे वहीं अम्राटी जिले में एक दिन के दोरान संक्रमित पाए जाने वाले लोगों की संक्या 189 और अब गुरुवार को 158 नए संक्रमित मरीश पाए गये हैं यहां पर विशेश तोर पर इस बात का उल्ले किया जा सकता है कि नए साल के पहले 35 दिनों के दोरान एक जनवरी से चार फर्वरी तक 2766 नए मरीश पाए जा चुके हैं और अब कुल संक्रमितों की संख्या 22,434 पर जा पहुंचिए यानि रोजाना और शातर से 77 नए संक्रमित मरीश पाए जा रहे हैं वहीं इन 35 दिनों के दोरान अमराटी जिले में 26 लोग क्या है इस बात का फिलाल किसी के पास कोई ठोस जवाब नहीं है हालां कि प्रेशासन द्वारा बार बार यही कहा जा रहा है कि इन दिनों लॉकडाउन की शर्टों को शिथिल किया गया है ऐसे में लोगबा काफी हर्त तक लापरवा हो गये हैं और मास, सैनिटाइजर और स शहर के ख्यातनाम जिकित सकों से इस बारे में चर्चा की और उनसे जानना चाहा कि अकस्मात कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़ने के पीछे क्या बजा हो सकती है और कोरोना के इस नए दोर से खुद को बचाय रखने ही तो किस तरह की सावधानिया बरती जानी चाहिए कि हर कोई पहले की तरह मास्ट, सैनिटाइजर और सोचल डिस्टन्सिंग के त्रिवसूत्री का पालन करें वहीं सूपर कोवीड होस्पिडल के इंचा डॉक्टर रवी भूशन के मुताबिक इन दिनों जहां एक और शहर से जिले में हरोर जबर्जस बेड़भार का आलम है और लोगबाग कोवीड प्रतिबंदात्म को पायों को लेकर पूरी तरह से लापरवा हो चले हैं वहीं दूसरी और मौसम में भी काफी तेजी के साथ बदलाव हो रहे हैं और वाइरल इंफेक्शन बढ़ गए हैं इन दिनों सर्दी खासी वह मौसमीं बुखार का प्रमान बढ़ जाने से कोवीड टेस्स का प्रमान बढ़ गया है और पहले की तुलना में पॉजिटिव रिपोर्ट काफी अधिक आ रही है इसके साथ ही यह भी नहीं बूलना चाहिए कि जनवरी माह में कुरोना संक्रमान की दूसरी लहर आने का अंदेशा काफी पहले जता दिया गया था ऐसे में हर किसी को पहले से अधिक सजग और सत्रक रहना बहुत जरूरी है शेहर के ख्यातनाम चिकिसक डॉक्टर प्रफुल कडू के मुताबिक जिस समय यह कहा गया कि इस बीमारी की दूसरी लहर आ सकती है तो कई लोगों ने इसे मजाक में लिया था और लॉक्ड़ॉन में छूट मिलते ही हर कोई बेखोफ और लापरवा होकर घूमने लगा यही वज़ा है कि अब तक इस बीमारी को खत्म नहीं किया जा सका है और अब इस बीमारी का दूसरा दौर भी शुरू हो चुका है इसके साथ ही शहर के खैतनम चिकिसर डॉक्टर विजय बक्तार के मुताबिक इन दिनों अधिकांश लोग यह सोचते हैं कि उन्हें कोरोना नहीं होगा और यही सोच सबसे ज़्यादा घातक है और इसी सोच की वज़े से आए दिन दर्जनों लोग कोरोना संक्रमन की चपेट में आ रहे हैं ऐसे में बेहर जरूरी है कि लोग बाग पिछले अनुभाव से सबक लेते वे आगामी खत्रे को भापकर अभी से सजग वसतर्क रहें तभी हालात को नियंतिरित रखा जा सकेगा इसके अलावा शेहर में सबसे पहला नीजी कोविड हॉस्पिटल खोलने वाले डॉक्टर सोहल बारी के मुताबिक विगत कई दिनों से लोग बाग कोरोना के खत्रे को लेकर काफी हर्त तक लापरवा हो चुके हैं और मास वो सोशल डिस्टंसिंग जैसे नियमों का पालन भी नहीं कर रहे हैं यही अपने आप में एक सबसे गंबिर चूक है सभी लोगों ने यह बात ध्यान में रखनी चाहिए कि जब तक हर एक व्यक्ति को कोविड वैक्सिन नहीं लग जाती तब तक इस बीमारी का खत्रा बरकरार है ऐसे में एहतियाथ ही इस समय सबसे बड़ी सुरक्षा है मूर्शी के एक नामांकित इस्कूल में कारेराच शिक्षक पति पतनी की कोविड ट्रेस्ट रिपोर्ट पॉसिटिव आने के चलते इस शाला से संबन्दित विद्यार्थियों एवोमन के अभीभावकों में जबर्जास भाय का वातारौन है और कई अभीभावक अब अपने बच्चों को स्कूल भेजने से कत्रा रहे है इस समय संबाग के पांचों जिलों में 38 इससानों पर टीका करन केंदर बनाते वे रोजणा 4,000 हेल्थ केर वरकरों को कोविड वैक्सिन लगा जाने का लक्ष्ट तैय किया गया है और गत रोज 38 इस टीका करन केंदरों पर 4,000 की बजाए मात्र 1,299 यानि 32.48 विस्तद हेल्थ केर वरकरों ने ही कोविड वैक्सिन का टीका लगाया इसमें यह उलेखनी है कि यह उत्माल वा बुल्धाना जिले में कोविड टीका करन अभियान अपने तैय लक्ष की तुलना में सबसे पीछे चल रहा है जिसकी वज़े से समुझे संभाग में टीका करन की रफ्तार सूस्त दिखाई दे रही है जबकि अमरावती अकोला वा वाशिम जिले में टीका करन अभियान की इस्तिती शांदार है विगत कई दिनों से कॉंग्रेस के नए प्रदेशादेश पत को लेकर कयास लगाए जा रहे थे और विदान सबाद देश नाना पटोले का नाम इस पत के लिए चर्चा में चल रहा था इसी बीच गुरुवा पेश होने की बाद अगले दो दिन इंधन की दरें पूरी तरह से स्तिर रही वही अब पेट्रोल वो डीजल की दरों में हलका जाफा हुआ है गत्रोज तक 94 रूपए 24 पैसे प्रती लीटर की दर पर जापोंचा पेट्रोल की दरों में 26 पैसे प्रती लीटर का जाफा और अब डीजल की दरें 50 रूपए 25 पैसे प्रती लीटर हैं वीगत लंबे समय से पेट्रोल वो डीजल की दरवृद्धी के साथ ही रसोई गैस के इंधन के रूप में प्रेक्ट होने वाले LPG गैस की कीमतों में बढ़ोतरी भी चर्चा में चल रही है और घरिलू गैस पर सरकार की ओर से दी जाने वाली सबसेडी के राशी को घटा कर कम कर दिया गया है ऐसे में अब रसोई के लिए प्रेक्ट होने वाली गैस काफी महेंगी पड़ने लगी है रसोई गैस सिलेंडर के दामों में पेट्रोलियम कंपनियों द्वारा 25 रूपर 30 सिलेंडर की बृद की तोला हुआ करते से जो विकट चार दिनों में घटकर 59,000 रूपर प्रती तोला की दर पर पहुंच गया है और चार दिनों में सोने के दामों में प्रती किलो 2,000 रूपे की कमी आई है वहीं बजट से संबंदित दो मामलों की सुनवाई पश्चा दोनों ही मामलों में आरोपियों को दोशी करार देते वे सजा सुनाईगी पहला मामला वरोड पुलिस थाना अंतरकत 19 सगस 2017 को दर्श किया गया था जिसमें मीतूराम उधाराम धुर्वे को इसकुल जाने वाली एक अलपवहिन लड़की का पीछा करने और उससे च्छाड करने की मामले में नामजद किया गया था इस मामले की सुनवाई सत्र नयायदिश उर्मिला जोशी फालकी के अदालत में हुई जहां पर आदालत ने आरोपी को दोशी करार देते वे एक परश के करावास वह पांच हेजार परबी कुमार इके ने हमला किया दालत ने आरोपी को दोशी करार देते वे 3000 करार जुर्माना सुनाया जिसमें से 5000 रुपय वतोर हरजा ना फिर्यादी को दिये जाएंगे कुरोनम हमारी काल के चलते हम रौती महानर पाली का की आर्थी किस्तिती बेहत दैनी हो गई है ऐसे में आयका मुखिस्ट्रोत रहने वाले संपत्तिकर की वसूली करने की और मनपा प्रशासन ने अपना ध्यान के अंद्रित किया है और संपत्तिक कर वसूली ही तो अभय योजना शुरू की गई विगत 25 जन्वरी से शुरू की गई यह योजना आगा भी 15 मार्श तक चलाई जाएगी जिसमें 31 दिसंबर 2020 तक बकायास कर रहने वाले करदाताओं को योजना का लाप दिया जा रहा है ऐसे में विगत 9 दिनों के दोरान मनपा की तिज़ोरी में 97,44,906 करोड रुपे का संपतिकर जमा हुआ है गत वर्ष इसी कालाओदी की दोरान मात्र 48,16,577 रुपे की करवसुली हुई थी जो इस बार तुलनात्मा रूप से दो गुनी रही अमरावती जिले की अंति मद्दाता सूची प्रकाशिद हो गई है और इस सूची के मुताविक जिले के 8 विदान सभा छेत्रों में 2265 मद्दाताओं की आयू 100 वर्ष से अधिक है जिसमें से सरवादिक 500 बुजूर्ग मद्दाता बढ़नेरा निर्वाचन छेत्र में है वरुट तैसिल की 60 ग्रामपंचायतों के सर्पंच-पत की आरक्षन गुर्वार को तैसिल कारे लेगे सभागार में निकाले गए 60 में इसे 34 क्रामपंचायतों पर महिला राज रहेगा वल्गाउं रोड पर रेवसा के निकट महालक्षमी जिनिंग फैक्टरी में गुरुवर की दोपर अचनाग आग लगी इस आग में लगबग एक से डिड़ हजार क्विंटल कपास जल का पूरी तरह से खाक हो गया जिसमें करीब 15 लाख रुपय को नुकसान होने का प्रात्म जुर्माना लगाया जा रहा है लेकिन कई लोगों वारा जुर्माना ना भरने से यादाय शाखा ने प्रत्यक्ष वसुली मुहिम को अमल में लाया और वान धार्कों से 10,41,550 रुपय का जुर्माना वसुला है विगर जनवरी महा में धार्णी के नगर सेवक आसिफ सौदागर के घर से सोने चांदी वो नगर सहित कुल 40 लाख रुपय का माल चुरी हो जाने का मामला उजागर हुआ था जिसके बाद पुलिस ने आरुपी की सरगर्मी से तलाश शुरू की और अंदधा आसिफ सौदा साथ कीगी मार्फिट की घटना की विरोध में अमराथी भाग के किश्री करमचारियों द्वरा विगत छे दिन से काम बंद आंदोलन खिया जा रहा है जिसकी वज़े से यहां पर कामकाट पूरी तरह से ठप है गालगनेगर पुलिस थाना अंतरगत आने वाले गुलाब बाबा नगर में रहने वाली एक महिला 10 दिसंबर को अपनी बेटी के घर नाशिक गई थी और कल 3 फरवरी को जब वो वापस अपने घर लोटी तो उसे अपने घर में चुरी हो जाने की बात ध्यान में आई इस मह जाशिकर